हलो दोस्तो आज हम बात करेंगे सिनकॉम ग्राइप वाटर के बारे में लेकिन उससे पहले दवाईव की जानकारी पाने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें साथ में बेल आइकन को प्रेस करें तो दोस्तो जैसा कि आप देख रहे होंगे मेरे हाथ में है सिनकॉम का ग्राइब बॉटर दोस्तो अक्सर बच्चा रोने लगता है छोटा बच्चा तो माता पिता समझ नहीं पाते हैं कि बच्चे को क्या दिक्कत है या क्या परिशानी है ज्यादा तर बच्चा तभी रोता है जब उसके पेट में गैस हो या पेट में दर्द हो रहा हो तभी बच्चा रोता है तो ऐसे में हम लोग अगर ग्राइब वाटर का इस्तमाल करते हैं तो ये सब प्रॉब्लम बच्चे को नहीं होती है दोस्तो जैसा कि आप इस पे देख रहे हैं लिखा हुआ है तुलसी युक्त अलकोहल रहत है इसमें कोई नशेलिय बदार्थ नहीं है तो ये बच्चे को बड़िया तरह से सूट कर जाएगा और दोस्तो बात करते हैं इसके इस्तमाल की ये किस किस काम में आता है दोस्तो इसका उप्योग बच्चे के पेट में होने वाली गैस पेट फूलना हिचकी अपच दात निकलने में जो भी परेशानियों होती हैं उन परेशानियों को ठीक करने के लिए क्राई वाटर का इस इसे लेने का तरीका इस पर भी लिखा हुआ है आदा चम्मच या फिर एक चम्मच दिन में तीन बार दिया जाए तब बढ़िया रहता है और इस पर इसके उपयोग भी लिखे हुए है आपाचन और पेट में दर्ट भूखना लगना वायू विकार जैसी समस्याओं के लिए उपयोग होता है ये इसका MRP 49 रुपे है और ये सिनिकॉम कंपनी का बहुत पुराना और भ्रोसे मंद प्रोड़क्ट है तो ये बच्चे को बच्चे के होने वाली ग्रोथ और बच्चे में जो दात निकलते हैं जब तो प्रोब्लम्स जो होती हैं तो उनको दूर करने के ये ग्राई वाटर दिया जाता है और दोस्तों एक और बात बताना चाहूंगा किसी किसी बच्चे को ग्राई वाटर देने से सर्दी जुखाम या ऐसी कोई प्रोब्लम हो जाती है तो घवराने की कोई जरूत नहीं है इसे बंद करके थोड़ी दिन में फिर बाद में स्ट इसे दिन में एक बार दें तब ऐसी प्रोब्लम नहीं होगी धन्यवाद दोस्तों उम्मीद करता हूं वीडियो अच्छे लगा होगा लाइक करें शियर करें कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब परना ना भूलें धन्यवाद पर चैनल करें करते हैं